दोस्तो इस वीडियो में हम भुगोल के 10 पर्षनों की चर्चा करेंगे जो कि भारतिय भुगोल से संबंदित है तो शुरू करते हैं गना पक्सी विहार किसके लिए पर्षिद्ध है भागों के लिए तित्रों के लिए गोडावन के लिए या साइबेरियन सारस के लिए गना पक्सी विहार राजस्तान के भरतपूर में इस्तित है यह पक्सियों का स्वर्ग कहलाता है यहां का मुख्य आकर्षक साइबेरियन सारस है गना पक्सी विहार को 1981 में राजस्तिय उद्ध्यान तथा 1985 में युनेश्क को द्वारा विश्व प्राकर्तिक धरोहर की सुचिम में स्यामिल किया गया विश्व का दूसरा सबसे उचा परवत सिकर कौन सा है माउंट एवरेष्ट, गुरु सिकर, कंचन जंगा या गोडविन आश्टिन इसका सही उतर होगा गोडविन आश्टिन जिसे की केटू भी कहते हैं विश्व की सबसे उची चोटी माउंट एवरेष्ट 8,848 मिटर है केटू यानि की गौडविन आश्टिन की उचाई 8,611 मिटर है यह पाक अधिकरत कस्मीर में है जो की भारत की सबसे उची चोटी है भारत का सबसे उचा जल परपात किस नदी पर इस्तित है गंगा नदी, ब्रमा पुत्र नदी, गोडावरी या सरावती इसका सही उतर होगा सरावती नदी भारत का सबसे उचा जलपरपात जोग है जोकी 250 मिटर के लगभग है यह सरावती नदी करनाटक में इस्तित है इसे गर्षोपा जलपरपात भी कहते हैं सुंदर्वन डेल्टा किन नदियों के द्वारा निर्मित है गंगा वे ब्रह्मा पुत्र हूगली वे महा नदी कर्षना वे कावेरी कोसी या महा नदी इसका सही उत्तर होगा गंगा वे ब्रह्मा पुत्र यहां सुंद्री व्रक्स पाए जाते हैं इसी कारण यह सुंदर्व अलेपी बंदरगाहा है भारत के किस राज्य में इस्तित है? इसका सही उत्तर होगा केरल कालिकट तथा कोज़िकोड बंदरगाह भी केरल में इस्तित है देवदार के वन कहां पाए जाते हैं पूर्वी हिमाले, पस्चिमी घाट, विंद्याचल परवत या पस्चिमी हिमाले हिमाले के पस्चिमी भाग में बहु मुल्य व्रिक्स परजाती देवदार के वन पाए जाते हैं देवदार के लकड़ी अधिक मजबूत होती है और निर्मान कारिय में प्रियुक्त होती है। भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? उदेपूर, पालगाट, नन्रोक या माजूली? इसका सही उत्तरोगा माजूली। माजूली या माजूली असम के ब्रह्मा पूत्र नदी के मद्दे में बसा हुआ एक बड़ा नदी द्वीप है। शांत घाटी यानि की साइलेंट वेली कहां इस्तित है? करनाटक में, हिमाचल परदेश में, महराष्ट में या केरल में? इसका सही उत्तर होगा केरल में। भारत में सबसे लंबी तट रेखा अंडमान निकोबार की है, जो कि एक संगसासित परदेश है, वहीं सबसे लंबी तट रेखा वाले राज्ये में सबसे पहले गुजरात, दूसरा आंदर परदेश वे तीसरा तमिलनाडू है। दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सामानी ग्यान के अन्य वीडियो के लिए चैनल सब्क्राइब कीजिए, जिके अभी, धन्यवाद।